Law number 2, दोस्तों पर आंख बंद कर भरोसा ना करें और दुश्मनों का इस्तेमाल करना सीखें। आपको अपने दोस्तों से सबसे अधिक सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि सबसे जल्दी धोखा दोस्त ही देते हैं। वहीं अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति के साथ कोई काम करते हैं जो पहले आपका दुश्मन हुआ करता था, तो वो किसी दोस्त से ज्यादा वफादार साबित हो सकता है, क्योंकि उसे खुद को साबित करने का मौका मिलता है। दरअसल जिंदगी में आपको दुश्मनों से ज्यादा दोस्तों से डरने की जरूरत है। अगर आपकी जिंदगी में कोई दुश्मन नहीं है तो आपको दुश्मन बनाने का तरीका ढूंढना चाहिए। इतिहास में ऐसे कई किस्से दर्ज हैं जहां पर दोस्त सबसे ज्यादा दगाबाज साबित हुए। ऐसा ही एक उदाहरण माइकल तृतीय का है। माइकल तृतीय नवीं शताब्दी में एक नवयुवक के तौर पर बाइजेंटाइन साम्राज्य के सम्राट बने थे। उन्हें इस सम्राट की गद्दी तक पहुंचने में उनके चाचा बरदास ने बेहद अहम भूमिका निभाई थी। सम्राट बनने के बाद माइकल ने अपने सबसे अच्छे दोस्त बेसिलियस को अपना प्रधानमंत्री बनाया। बेसिलियस पहले एक अस्तबल में काम करता था जहां उसने एक बार माइकल की जान बचाई थी। तब से माइकल और बेसिलियस एक दूसरे के सबसे अच्छे दोस्त बन गए थे। माइकल ने बेसिलियस को अच्छी शिक्षा दिलवाई और उसे दरबार में रहने के तौर तरीके भी सिखाए। बेसिलियस माइकल के लिए एक बेहद अच्छा प्रधानमंत्री साबित हुआ, लेकिन बेसिलियस में सबसे बड़ा दोष उसका लालच था। वो पैसों का भूखा था। माइकल ने उसे खुश रखने के लिए बहुत सारी धन दौलत तोहफे में दी थी, लेकिन उसका लालच खत्म ही नहीं हुआ। कई बार माइकल ने बेसिलियस को पैसे उधार भी दिए। अपनी ताकत बढ़ाने के लिए बेसिलियस ने साजिश के तहत माइकल के चाचा बरदास की हत्या कर दी, जो कि माइकल की सेना के प्रमुख थे। इसके बाद बेसिलियस ने माइकल से कहा कि वो उसे सेना का प्रमुख बना दे ताकि वो उनके खिलाफ होने वाले विद्रोह को कुचल सके। माइकल ने अपने दोस्त पर भरोसा करते हुए उसे सेना प्रमुख भी बना दिया। इधर माइकल खुद एक अय्याश और मस्तीखोर स्वभाव के सम्राट थे। जब उनका खजाना खाली होने लगा तो उन्होंने बेसिलियस से अपने उधार दिए गए पैसे वापस मांगे, लेकिन बेसिलियस ने उधार चुकाने से साफ इनकार कर दिया। यह सुनकर माइकल को बहुत बड़ा धक्का लगा, पर तभी उसे एहसास हुआ कि अब बेसिलियस के सामने उनकी शक्ति कुछ भी नहीं रह गई है, क्योंकि बेसिलियस के पास पूरी सेना का नियंत्रण तो था ही, साथ ही उसने दरबार के सभी मंत्रियों को अपने पाले में कर लिया था। कुछ दिनों के बाद जब माइकल अपने कमरे में सो रहे थे तो बेसिलियस कुछ सैनिकों के साथ उनके कमरे में दाखिल हुआ और अपनी आंखों के सामने माइकल की हत्या करवा दी। अगले दिन बेसिलियस ने माइकल के कटे हुए सर को भाले पर चढ़ाकर पूरे शहर का चक्कर लगाया और खुद को बाइजेंटाइन साम्राज्य का नया सम्राट घोषित कर दिया। इस तरीके से माइकल को अपने दोस्त पर हद से ज्यादा भरोसा करने की कीमत अपनी जान देकर चुकानी पड़ी।
फ्रांस के मशहूर दर्शन शास्त्री वॉल्टियर अक्सर कहा करते थे, हे ईश्वर, मेरे दोस्तों से मेरी रक्षा करना, अपने दुश्मनों से तो मैं खुद निपट लूँगा। जब भी हम मुसीबत में होते हैं तो प्राकृतिक रूप से मदद के लिए हम अपने दोस्तों का ही सहारा लेते हैं। लेकिन दोस्तों की मदद लेना तब भारी पड़ सकता है जब हम उन्हें अच्छे से न जानते हों। अधिकतर दोस्त एक दूसरे की कमियों को नजरअंदाज करते रहते हैं, लेकिन जब आप एक दोस्त को किसी काम के लिए अपना साथी बनाते हैं तो धीरे धीरे आपको उसकी कमियाँ नज़र आनी शुरू हो जाती हैं। इसी वजह से दोस्ती में दरार आती है और आपको धोखे का सामना करना पड़ता है।